अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक educational research है। इम्तिहानी नुक्ता नज़र से इंतहाई इंपॉर्टेंट टॉपिक होने की वजह से इसको हमने तीन लेक्चर्स में डिवाइड किया है। ये इस सीरीज़ का हमारा पहला lecture है। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। तो स्टूडेंट्स चलते हैं अपने lecture की तरफ। Welcome back. सबसे पहले हम लोग देखेंगे educational research and detail study into a specific problem concern or issues using the scientific method. According to La L R Gay के मुताबिक research is a formal systematic application of the scientific method to the study of problems. यानी प्रॉब्लम्स को समझने के लिए जो हम एक formal way systematical applications use करते हैं उसका सोल्यूशन निकालने के लिए वो हमारी research कहलाती है। According to C C C C Craft Crawford के मुताबिक research is a systematic and refined technique of thinking employing specialized tools, instruments and procedure in order to obtain a more adequate solution of a problem than would be possible under ordinary means. It starts with a problem, collect data of facts, analyze them critically and research decision based on the actual evidence. यानी ये सारी चीज़ें मिलके सबसे पहले कहीं प्रॉब्लम हम लोग डिफाइन करते हैं, उसके बाद उसके मुतल्लिक डाटा कलेक्ट करते हैं और डाटा को उसके बाद एनालाइज किया जाता है उसका, और लास्ट पे हम लोग जो डिसीजन उसका कंक्लूजन निकालते हैं, वो ये सारे प्रोसेस हमारे research के पार्ट्स हैं। Research is the directive towards the solution of problem, किसी प्रॉब्लम का हल होना चाहिए उसमें। Research is based upon observable experience, यानी ऐसे हकायक पर, ज़मीनी हकायक पर मुश्तमिल होनी चाहिए research जो जिसका मुशाहिदा किया जा सके। Research demands accurate observation and description, यानी ऑब्जर्वेशन भी कर सके और उसको डिस्क्राइब भी कर सके। It involves gathering new data from primary or first hand source of for a new purpose, और जो हम research कर रहे हैं वो हमारे किसी नए मकसद के लिए, नई आगे research के लिए उसकी बुनियाद बन सके। It involves data analysis, it is objective and logically. Research involves the quest for answering the unsolved problems. Research basically data जो है उसका एनालिसिस होना चाहिए, इस पर ये ऑब्जेक्टिव होनी चाहिए और लॉजिकली होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि इसमें कुछ ऐसे इश्यूज हों जिसको हम लोग जस्टिफाई ना कर सकें। ये आंसर देते हैं हमारी अनसॉल्व्ड प्रॉब्लम्स का। Research is carefully recorded and reported, इसकी इंतहाई एहतियात से रिकॉर्ड किया जाता है, रिपोर्ट किया जाता है। It is development of generalization principles of theories that will be helpful in predicting future occurrence, यानी फ्यूचर में होने वाले हालात वाक़यात का इसमें मुशाहिदा किया जाता है और पहले से उसको बता दिया जाता है कि नियर फ्यूचर इस research की बुनियाद पर क्या क्या तब्दीलियाँ हो सकती हैं। Research नीड्स एक्सपर्टीज, research हर इंसान के बस की बात नहीं, इसके लिए इस फील्ड में एक्सपर्ट होना ज़रूरी है। इसके बाद हम देखते हैं सोर्सेज ऑफ नॉलेज के हमारे पास नॉलेज का सोर्स क्या है। सेंस परसेप्शन है सबसे पहले, अर्लीस्ट अंडरस्टैंडिंग ऑफ एनवायरनमेंट, यानी हम अपने एनवायरनमेंट को सबसे पहले समझते हैं अपने सेंसेस के थ्रू। उसके बाद हमारे पास ट्रेडिशन है, डिपेंड्स ऑन द ट्रेडिशन और कस्टम। सोसाइटी में जो ट्रेडिशंस और कस्टम हमारे रिवाज चले आ रहे होते हैं उनसे जो हम लर्न करते हैं नॉलेज, वो हमारा सोर्स ऑफ नॉलेज है। उसके बाद अथॉरिटी है, पर्सनैलिटी है, पॉलिटिकल लीडर और रिलीजियस पर्सन। किसी भी पर्सनैलिटी पॉलिटिकल लीडर की हो या रिलीजियस पर्सन की हो या पेरेंट्स की हो या बड़े बहन भाई की, किसी भी जिसकी अथॉरिटी हम मानते हैं, जिसकी बात को हम वैल्यू देते हैं। Expert opinion, expert because of their knowledge, training and information. और उसके बाद हमारे पास है एक्सपर्ट्स की ओपिनियन, किसी भी मामले में माहरीन की राय जो आखिरी हल और आखिरी उसका तजवीज़ पेश करते हैं को हम सोर्स ऑफ नॉलेज मानते हैं। इसके अलावा हमारे पास साइंटिफिक मेथड होता है सोर्स ऑफ नॉलेज में कि किस कोई भी प्रॉब्लम है उसको साइंसी तरीकाकार के मुताबिक उसको एक प्रोसेस से गुजारने के बाद जो जवाब हासिल होता है उसको हम साइंटिफिक नॉलेज बोलते हैं। स्टेप्स ऑफ साइंटिफिक मेथड, हमारे पास साइंटिफिक मेथड के जो चार प्रोसेस हैं उसमें सब सबसे पहले है डेफिनेशन ऑफ प्रॉब्लम। हम एक प्रॉब्लम को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं और उसको डिफाइन कर रहे हैं कि हमारी सोसाइटी में ये प्रॉब्लम है। उसके बाद फार्मूलेशन ऑफ ऑफ हाइपोथेसिस, कुछ मफरूज़े जो हैं वो इस पर बुनियाद बनाए जाते हैं कि इस मसले का ये हल हो सकता है। Collection of data, analysis of data, और जो हमने एक मफरूज़ा बना लिया उसके मुताबिक हमने डाटा कलेक्ट किया और उसका तजज़िया किया और लास्ट पे हम उसकी कंक्लूजन ले रहे हैं कि जो हमने एक मसला था, मसले के मुतालिक मफरूज़ा तैयार किया, मफरूज़े पर हमने डाटा कलेक्ट किया और उस डाटे को हमने तजज़िया किया, तजज़िया करने के बाद हमने जो उसका कंक्लूजन निकाला वो क्या, ये सब चार स्टेप्स हैं साइंटिफिक मेथड के। इसके बाद हमारे पास एथिक्स ऑफ research है कि research एक हम कंडक्ट कर रहे हैं तो उसके कुछ असूल ज़वाबित हैं, वो क्या होने चाहिए। Ethics are standards are of moral behaviour which should be maintained while conducting a research study, यानी एक research स्टडी करते हुए जो हमारे पास अखलाकियात का दायरा होना चाहिए वो कौन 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 सा है। Subjects should be not be harmed physically और साइकोलॉजिकली, यानी जिस चीज़ पर भी हम research कर रहे हैं उसका हम सब्जेक्ट जिसको भी ले रहे हैं, चाहे वो इंसानों को ले रहे हैं, जानवरों को ले रहे हैं, तो वो उनको तकलीफ ना हो, ना फिजिकली और ना ज़हनी तौर। प्राइवेसी शुड बी मेंटेन, जो भी हम research कर रहे हैं अगर कोई किसी से हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं तो उसकी प्राइवेसी को हमने मेंटेन करना है, उसको एक्सपोज नहीं करना। Matter and data should not be copied, हम किसी दूसरे की बनाई हुई research और उस पर उसका इकट्ठा किया हुआ डाटा कॉपी नहीं कर सकते। Information source should be kept confidential, जो हम जिस सोर्स से हम इंफॉर्मेशन ले रहे हैं वो सोर्स भी हमें सीगा राज में रखना पड़ेगा। Observation without permission should be should not be allowed. अगर कहीं पे हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को ऑब्जर्व करके हमने अपनी research में लिखना है, तो वो ऑब्जर्वेशन भी हम लोग विदाउट परमिशन नहीं कर सकते। Individual opinion should not be reported. जो एक एक इनफरादी शख्स की सोच है उसको हम इसमें जगह नहीं दे सकते research में। Research में जो हमारी सब्जेक्ट होगा वो ओवरऑल होंगी, एक शख्स की पर्सनल सोच है वो नहीं होगा। Data should not be manipulated. ऐसा डाटा नहीं इसमें शो करेंगे research में जो जिसमें लोगों की सोच के मुताबिक और माशरे में उसमें अफरा तफरी या इंतशार पैदा होने का खदशा हो। Research should be beneficial rather than harmful. Research को फ़ायदेमंद होना चाहिए बजाय इसके कि नुकसानदेह हो। इसके बाद हम देखते हैं टाइप्स ऑफ research, जो बेसिकली हमारा टॉपिक है। There are two main types of research. हमारे पास दो research की टाइप्स हैं, research types by purpose and research type by method. आज के हम इस lecture में research बाय पर्पस इसको डिस्कस करेंगे, research बाय मेथड इंशाल्लाह हम नेक्स्ट lecture में डिस्कस करेंगे। Research type by purpose में सबसे पहले बेसिक research है, अप्लाइड research है और एक्शन research, एवेल्यूएशन research और पांचवी है research एंड डेवलपमेंट, जिसको आर एंड डी भी बोला जाता है। सबसे पहले हम बेसिक research देखते हैं। बेसिक research है क्या? Basic research according to L R Gay के मुताबिक basic research is conducted solely for the purpose of theory development and refinement. यानी एक थ्योरी को डेवलप करने के लिए और उसको रिफाइन करने के लिए ये research डेवलप की जाती है। Basic research is also called a pure research और फंडामेंटल research. ये आपने नाम ज़रूर याद रखने हैं कि बेसिक research को प्योर research भी बोलते हैं और फंडामेंटल research भी बोलते हैं। It is a type of scientific research with the aim of improving scientific theories for better understanding and prediction. यानी कि ये ऐसी किस्म है जिसमें हम साइंटिफिक थ्योरीज को बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, उसको प्रिडिक्ट करते हैं। It gives less attention to direct application of results in the field of situation. इसमें कम तवज्जो दी जाती है कि जो हमने research की है उसको डायरेक्ट अप्लाई किया जाए। इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें हमारे पास करेक्टरिस्टिक्स क्या है इसकी। सबसे पहले ये लेबॉर्ट्री अप्रोच है, यानी हम इसको फील्ड में अप्लाई नहीं करते, इसको हम लोग लेबॉर्ट्री में टेस्ट करते हैं। इसके सारे तजज़ियात, तजर्बात लेबॉर्ट्री में होते हैं। Animal as subject, basic research में एनिमल्स पे एनिमल्स को एज ए सब्जेक्ट लिया जाता है, यानी एनिमल्स पर तजर्बात किए जाते हैं, इंसानों पर ये तजर्बात नहीं होते। Gives a higher level of control and precision. इसमें बहुत ज़्यादा लेवल होता है कंट्रोल का और इन सेहत के मुतल्लिक बहुत सी बहुत अहम ख्याल रखा जाता है। इसका इस इस मसले पर लेवल ज़रा हाई होता है। वर्क है सोशियोलॉजी एंड साइकोलॉजी, इसका इस research का ज़्यादातर काम सोशियोलॉजी और साइकोलॉजी में है। Focus on advancement of knowledge rather than specific problem, यानी कि ये research नॉलेज को इन्हेंस करने पर तवज्जो करती है बजाय इसके कि किसी एक स्पेशल प्रॉब्लम को लेकर और उसके सोल्यूशन की तरफ जाए। इसके बाद हमारे पास अप्लाइड research है। Applied research is usually called as field research. It is concerned with establishing relationship and testing theories in field testing and applying to other sample of population from which the research subject are taken. यानी अप्लाइड research को फील्ड research बोलते हैं। फील्ड research क्यों बोलते हैं? It is concern with establishing, यानी ये जो हमने थ्योरीज बनाई हैं उनको फील्ड में टेस्ट करती है। जैसे हमने पहली research में देखा वहाँ पे लेबॉरेटरी टेस्ट थी, यहाँ पे फील्ड टेस्टिंग है। And applying to other samples of population from which the research subject are taken. Research के जो सब्जेक्ट इसने लिए हुए हैं उसके जो रिजल्ट्स गेन होते हैं वो अप्लाई किए जाते हैं पॉपुलेशन पर। पॉपुलेशन किसको कहते हैं? सैंपल्स के research करने के लिए जो हमने एक ग्रुप ऑफ मैन या group of group of human, group of animals लेते हैं वो हमारा पॉपुलेशन कहलाता है। अकॉर्डिंग टू एल आर गे के मुताबिक applied research is conducted for the purpose of applying or testing theories and evaluating its usefulness in solving educational problems. यानी ये एजुकेशनल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए कंडक्ट करवाई जाती है और इसका पर्पस होता है कि जो हम लोग थ्योरीज बना रहे हैं उसको टेस्ट किया जाए और उनको एवेल्युएट किया जाए। इसके बाद हमारे पास इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं। Conduct in field under natural setting, यानी कि जो नेचुरल इन्वायरमेंट है उसमें इसको कंडक्ट करवाया जाता है। फील्ड, जैसे हमने इसकी डेफिनेशन में पढ़ा कि इसको फील्ड research भी बोलते हैं, इसलिए ये फील्ड में ही कंडक्ट करवाई जाती है। Human as subject rather than animal. पहले हमने जो research पढ़ी उसमें देखा कि हमने एनिमल्स एज ए सब्जेक्ट थे, जबकि यहाँ पे ह्यूमन एज ए सब्जेक्ट है। Level of control and precision is less, इसमें कंट्रोल का लेवल कम होता है क्योंकि लेबॉर्ट्री में नहीं होती, जनरल एनवायरनमेंट में हो रही होती है, तो यहाँ पे कंट्रोल लेवल कम हो जाता है। और इसी तरह सेहत से मुतल्लिक, सफाई के मुतल्लिक चीज़ें भी कम हो जाती हैं। कंडक्टेड बाय एजुकेशनिस्ट, ये research जो है वो एजुकेशनिस्ट जो है वो कंडक्ट करवाते हैं। एजुकेशन से मुराद टीचर्स भी हैं और एक्सपर्ट्स भी हैं। उसके बाद हमारे पास एक्शन research है। Action research to L R Gay के मुताबिक the purpose of research is to solve practical problem through the application of scientific method. Purpose of research is to solve practical problem, यानी जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हमें आ रही हैं education लेवल पे, उसको हल करने के लिए ये हमारा एक साइंटिफिक मेथड है action research. Action research is focused on immediate application, यानी ये फौरी तौर पर अप्लाई करने वाली चीज़ है। It is a method of systematic inquiry that teachers undertake as researcher of their own practice, यानी ये एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में थ्रू टीचर्स ये research की जाती है और टीचर्स इसको अप्लाई करते हैं। It is also known as participatory action research, ये इसका दूसरा नाम है participatory action research. It is concern with the problem, it is conducted in a local setting, यानी ये प्रॉब्लम्स के मुतल्लिक है, नॉलेज को इन्हेंस नहीं करते बल्कि प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकालने के लिए इस research को कंडक्ट करवाया जाता है और लोकल सतह पर इस research को कंडक्ट करवाया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं स्टेप्स ऑफ एक्शन research के। सबसे पहले हमारे पास इसके स्टेप्स क्या हैं। आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, इसमें एक प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया जा रहा है, उसके लिए develop a plan of action, एक एक्शन प्लान किया जा रहा है, यानी उसके मफरूज़े तैयार किए जा रहे हैं कि इस प्रॉब्लम को इस तरह से हल किया जा, जा सकता है। डाटा कलेक्ट किया जाता है उसके मुतल्लिक, उसके बाद लास्ट पे डाटा एनालिसिस हम करते हैं कि जो हम डाटा कलेक्शन की है वो कितना सही है कितना गलत है। और लास्ट स्टेप इसका रिपोर्ट द रिजल्ट, कि रिजल्ट जो है वो तरतीब दिया जाता है, मुरतब दिया जाता है। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एक्शन research है, सबसे पहले it is conducted in classrooms. Students ये देखें, सबसे पहले हमने जो research पढ़ी वो थी उसके सब्जेक्ट एनिमल्स को लिया जाता था। जो दूसरे नंबर पे हमने देखी उसमें सब्जेक्ट ह्यूमंस को लिया जा रहा है और यहाँ पे हम ये कंडक्ट करवा रहे हैं क्लासरूम्स में, यानी ये टोटल एजुकेशनल प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए है एक्शन research. इसलिए इसका बहुत ज़्यादा किरदार है तालीमी इदारों में भी और इसके मुतालिक बहुत से कंसेप्ट्स वो भी क्लियर होने चाहिए। It is conducted in classrooms, यानी कि ये क्लासरूम में कंडक्ट करवाई जाती है। इसमें स्टूडेंट्स एज ए सब्जेक्ट हैं। और ला, लास्ट पे लेस लेवल ऑफ कंट्रोल, इसमें कंट्रोल लेवल कम हो जाता है। कंट्रोल वही जो पहले तो जो लेबॉर्ट्री हमारी research थी उसमें कंट्रोल लेवल बहुत ज़्यादा था, जो फील्ड research थी उसमें भी लेस कंट्रोल था और यहाँ पे भी कंट्रोल लेवल लेस है और सेहत और सफाई के मुतल्लिक भी इसका लेवल थोड़ा कम है। उसके बाद it needs new interest and motives, यानी ये एक्शन research जो है वो बार बार रिपीटेड एक ही टॉपिक पर एक ही चीज़ को इशू को लेकर नहीं हो सकती। इसके लिए न्यू इंटरेस्ट होनी चाहिए और मोटिवेशंस पैदा करनी चाहिए बच्चों में भी और टीचर्स में भी। इम्प्रूव प्रोफेशनल एफिशिएंसी, ये जो research है ये इम्प्रूव करती है प्रोफेशनल एफिशिएंसी को, ताकि टीचर्स में जो प्रोफेशनल प्रॉब्लम्स हैं पढ़ाने के सिलसिले में, एग्जाम्स कंडक्ट करवाने के सिलसिले में, research रिजल्ट बनाने के सिलसिले में वो प्रॉब्लम्स दूर हो सकें। Research researchers are the teachers, इसमें रिसर्चर्स टीचर्स ही होते हैं। Its look its outlook is experimental. ये एक तजर्बाती इसकी लुक होती है, यानी कि तजर्बा किया जाता है कि अगर हम पेपर्स इस तरीके से लेते हैं, टेस्ट इस तरीके से लेते हैं तो उसके क्या रिजल्ट्स गेन होते हैं। अगर एक दफ़ा हमने सब्जेक्ट टेस्ट जो सब्जेक्टिव टाइप लिया है तो नेक्स्ट टाइम हमने पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप लेना है, थर्ड थर्ड टाइम हमने सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव को मिलाकर लेना है, तो तब क्या रिजल्ट्स गेन होंगे। ये सारे हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं एक क्लासरूम में। सब्जेक्ट हमारे स्टूडेंट्स होते हैं और research करने वाले टीचर्स होते हैं। इसके बाद है जी finding out applicable in other schools, यानी इसकी फाइंडिंग जो है ना वो not applicable in other schools है। अगर एक स्कूल में इसके तजर्बात कुछ हैं तो दूसरे स्कूल में डेफिनेटली वहाँ की मैनेजमेंट अलहदा होगी, वहाँ के टीचर्स अलहदा होंगे, तो रिजल्ट्स दूसरे स्कूल में अप्लाई नहीं हो सकते। दूसरे स्कूल में उस टॉपिक पर research अलहदा से ही करवानी पड़ेगी। Poor quality due to untrained teachers, इसका जो सबसे कह लें कि वीक पॉइंट है वो ये कि इसकी क्वालिटी बहुत पुअर होती है, क्योंकि इसमें जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो आ, हमारे बाहर से नहीं लिए जाते। जो टीचर्स हैं किसी भी सब्जेक्ट के या क्लास टीचर्स, वही इस research को कंडक्ट करवाते हैं, तो वो उनकी ट्रेनिंग चूँकि research के हिसाब से नहीं हुई होती, इसलिए इसका स्टैंडर्ड थोड़ा लो हो जाता है। फोर्थ नंबर पर हमारे पास है जी evaluation research. The purpose of evaluation research is to facilitate decision making regarding the relatives worth of two or more alternative actions. यानी हमारे पास दो या दो से ज़्यादा अल्टरनेटिव्स हैं, उनमें से हमने जो सिलेक्ट करना है ये हमारी इवैल्यूएशन research का एक पार्ट है। It is the systematic process of collecting and analyzing data in order to make decisions. It is answer such questions. यानी ये हमारा एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है डाटा को कलेक्ट करने के लिए और उसको एनालाइज करने के लिए, और ये कुछ सवालों का जवाब इस research में लिया जाता है, जैसे कि नाम से ज़ाहिर है एवेल्युएट किया जाता है। इसमें जस्ट लाइक इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, is the new experimental reading curriculum better than the former curriculum, यानी कि जो हमारे पास पुराना करिकुलम है क्या वो नए करिकुलम से बेहतर है या हमारा नया करिकुलम जो एक्सपेरिमेंटल रीडिंग पर है वो बेहतर है। Its purpose is to select an alternative in order to make a decision. नाम से जैसे ज़ाहिर है कि एवेल्युएट है, एवेल्युएशन करने के बाद एक डिसीजन करने के प्रोसेस को हम एवेल्युएशन research बोलते हैं।
Research and development R and D ये हमारी लास्ट टाइप है research की। The major purpose of R and D effort is to develop effective product of in of us in schools. ये क्या है जी, सबसे पहले यानी ये टीचिंग लेवल को इम्प्रूव करने के लिए जो research की जाती है वो research एंड डेवलपमेंट कहलाती है। उसमें क्या होता है, सबसे पहले हम टीचर ट्रेनिंग मटेरियल, ये research प्रोवाइड करती है कि टीचर्स का जो ट्रेनिंग करवाई जा रही है उसमें क्या क्या मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा ट्रेन टीचर्स को और ट्रेनीज को और ट्रेनर्स को, ताकि जो ट्रेनिंग का टाइम है वो बहुत अच्छा गुजर सके और उसमें उसके आउटपुट भी अच्छे हो सकें। उसमें लर्निंग मटेरियल क्या क्या हो सकता है, सेट्स ऑफ बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि हमने कौन से ऑब्जेक्टिव सेट करने हैं जो इस ट्रेनिंग के बाद जिसमें चेंजिंग हो सकेगी, मीडिया मटेरियल इसमें क्या क्या शामिल करना है और मैनेजमेंट सिस्टम इसमें किसी भी स्कूल में किसी भी इदारे में मैनेजमेंट सिस्टम क्या होना चाहिए और उसको इम्प्रूव कैसे होना चाहिए, उसमें अगर कमियां खामियां हैं तो वो कैसे ख़त्म होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स ये हमारी आज की types of of research by purpose थी। बाय मेथड research जो है वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।